हेलो फ्रेंड्स, आज हम छोले की सब्जी बनाएंगे। वैसे तो छोले की सब्जी सभी बना लेते हैं, पर आज मैं छोले की सब्जी को एक सीक्रेट मसाले के साथ बनाने वाली हूँ, जिसे आज हम बहुत ही शॉर्ट और आसान तरीके से बनाना बताएंगे। तो देर किस बात की, आज की हम अपनी रेसिपी शुरू करते हैं। छोले की सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी छोले लिए हैं, या जिन्हें हम काबुली चने भी कहते हैं। वजन में यह 200 ग्राम है। अब इन्हें हम एक बड़े से बर्तन में डालकर और उसमें पानी डालकर ओवरनाइट सोक होने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए, हमारे छोले भीगने के बाद इस तरह से तैयार हो जाएंगे। छोले फूलने के कारण इनकी क्वांटिटी भी ज़्यादा दिखने लगी है। और इन्हें अब हम प्रेशर कुकर में डालकर इसमें पानी डाल देंगे। इसमें हमें इतना पानी डालना है कि छोले अच्छे से डूब जाएं। स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं। ये मैंने दालचीनी का एक छोटा सा टुकड़ा लिया है और ये बड़ी इलायची के दाने लिए हैं, इन्हें डाल देंगे। इससे इनका फ्लेवर पानी में अच्छे से आ जाएगा। अब कुकर का ढक्कन बंद करके लो मीडियम फ्लेम पर इसमें छः से सात सीटी लगाएंगे। अब हम अपना मसाला तैयार कर लेंगे। मसाले के लिए मैंने यहाँ पे एक बड़े साइज़ की प्याज ली है, जिसको पतला पतला कट कर लिया है, और ये दो टमाटर लिए हैं जिन्हें पतले पतले पीसेस में काट लिया है। साथ में ही इसके एक हरी मिर्ची डाल देंगे और आधी चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल देंगे। अब इसका हम ढक्कन बंद करके इन सभी को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। और ये देखिए, इनका स्मूथ पेस्ट बनके तैयार हो गया है। गैस पर अब हम कढ़ाई रखकर इसमें तीन से चार टेबल स्पून तेल डाल देंगे। मैंने यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल डाला है, आप जो भी ऑयल यूज करते हैं वो डाल सकते हैं। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद हम अपना इसमें सीक्रेट मसाला आधा चम्मच अजवाइन डाल देंगे। अजवाइन से छोलों में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और छोले डाइजेस्ट भी आसानी से हो जाते हैं। अब इसमें वन फोर्थ चम्मच जीरा डाल देंगे, दो तेज़पात के पत्ते डाल देंगे। अब इसमें हम अपना ग्राइंड किया हुआ मसाला डाल देंगे। अब इन मसालों को लगातार चलाते हुए लो मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। सारे मसालों को एक साथ ग्राइंड करने से हमें सारे मसालों को अलग-अलग ग्राइंड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती और ना ही इन्हें अलग-अलग भूनने की ज़रूरत पड़ती है। इसलिए हमारे छोले की सब्ज़ी कम टाइम में फटाफट बनके तैयार हो जाती है और ये सब्ज़ी खाने में भी बहुत टेस्टी बनती है। इसलिए जब भी आप छोले की सब्ज़ी बनाएं तो इसी तरह सारे मसालों को एक साथ ग्राइंड करके बनाएं, इससे आपकी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनेगी। अब हम कुकर को खोलकर चेक कर लेंगे।
ये देखिए, आपको छोलों में हल्के हल्के क्रैक्स दिख रहे होंगे। इसका मतलब है छोले अच्छे से बॉईल हो गए हैं या इन्हें हम दबा के भी चेक कर सकते हैं। ये देखिए, छोले अच्छे से बॉईल हो गए हैं। अब इसमें से हम दो चम्मच छोले एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे और फिर इन्हें अच्छे से मैश कर लेंगे। इस तरह से छोले मैश करके डालने से सब्जी की थिकनेस बढ़ जाती है। ये देखिए, इधर हमारा मसाला भी अच्छे से भुन गया है क्योंकि ये किनारों से अब तेल छोड़ने लगा है। अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर, वन फोर्थ चम्मच हल्दी, एक चम्मच चाट मसाला। चाट मसाले की जगह आप छोले मसाला भी डाल सकते हैं। और ये मैंने आधी चम्मच देगी मिर्च पाउडर डाला है, जिससे कलर भी अच्छा आता है और ये ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं होती। वन फोर्थ चम्मच गरम मसाला, आधी चम्मच अमचूर पाउडर, थोड़ी सी इसमें हींग डाल देंगे जिसे मैंने नमक के साथ पीस कर रखा है। हींग से छोलों में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देंगे जिसको क्रश करके डालेंगे। यहाँ पर ये मैंने थोड़ा सा गुड़ लिया है, इसको डाल देंगे। इसको डालने से छोलों का टेस्ट और बढ़ जाता है। अब इन मसालों में थोड़ा सा पानी डालकर इन मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे। गैस की फ्लेम को लो ही रखेंगे। ये देखिए, हमारे मसाले अच्छे से भुन गए हैं। अब इसमें से हम एक चम्मच मसाला निकाल लेंगे। और इस भुने हुए मसाले में हम अपने छोले डाल देंगे। इसमें अब हम मैश किए हुए छोले डालकर इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम अपनी ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड कर देंगे। आपको सब्ज़ी जितनी भी गाढ़ी या पतली रखना है उस हिसाब से पानी ऐड कर दें। मैंने इसमें टोटल डेढ़ कटोरी पानी डाला है। अब हम सब्जी को अच्छे से मिक्स करके ढककर इसको पकने देंगे। ये देखिए, सब्जी अच्छे से बॉईल होने लगी है और सब्जी से बहुत बढ़िया खुशबू भी आ रही है। सब्जी को अच्छे से पकाने के बाद और उसको मिक्स करने के बाद अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। अब इसमें हम अपना बचाया हुआ मसाला भी डाल देंगे। सब्जी में ऊपर से मसाला डालने से सब्जी में मसाला अच्छा दिखाई देता है। इसके बाद इसमें बारीक कटी हुई हरी धनिया डालकर इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए, हमारी बहुत ही टेस्टी छोले की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है।
आप एक बार मेरे इस तरीके से छोले की सब्जी को बनाकर ज़रूर देखें। बहुत ही जल्दी और टेस्टी बनेगी आपकी ये छोले की सब्जी।